स्वागत है आपका आपके अपने चनले स्टड़ी विद मोटिवेशन में तो इस वीडियों बात करने वाले हैं यूपिटर पलस सी कमभाइन टेकनिकल रिजल्ट को लेकर की क्या लेटेस्ट अपडेट है तो काफी समय से रिजल्ट को लेकर इंतजार है और आयोग इसका रिजल्ट अभी तक जारी नहीं कर रहा है और जारी क्यों नहीं कर रहा था क्योंकि उसको पदो की संख्या में कमी करनी थी और सेम यही हुआ, तो जो नोटिस है वो जारी कर दिया गया है, तो पदो की संख्याग हटाई गई है, अब पदो की संख्याग कितनी हो गई है, और कौन कौन से प्रकार की पद हटाई गया है, इस वीडियो में हम बात करेंगे, जो नोटिस जारी किया गया है, वो एक्जाम से पहले घा जाते तो ज्यादा सही रहता अब भैर्थियों को इतना इंतजार नहीं करना पड़ता तो आयो कि जो नोटिस है और कौन-कौन से पद हठाए गए हैं अब कितने पदबच्चे हैं तो यह सब हम देखेंगे चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं तो यहां पर दोस्तो आप देख सकते हो कि 19 फबरवरी आप आज ही यह आपका जो नोटी से वो जारी किया गया है और यहां पर आप देख सकते हो कि 30 परिक्षे 2016 समलित तकनीकी सेवा कमाइड टेकनिकल की जो आपकी 16 में लिया गया था यह सारी जानकारी यहां पर दी गई है उसके बाद उक्त विग्यापन के प्रिस्तर साथ में 31 के क्रमांग 3 सेकंड पर निदेशक महिला कलाण उत्ताप्रदेश लखनाओ के नियंत्रान धीन क्राप्ट प्रसिक्षक के पद हटाए गए हैं तो यहां पर आप देख सकते हो जो 43 पद थे वो चैन की कारवाहिना किया जाने था विभाग के द्वारा प्रिसित अधियाचन को मूल रूप से वापस कियाने का रोध किया गया है तो यहां पर आप क्राप्ट प्रसिक्षक के जो अभ्यार थी थे इसको भी वापस ले लिया गया है तो 44 पद हटाए गये हैं आपर आप देख सकते हैं उसके बाद सुच्च है कि रिक्त पदों पर चैन कराए जाने अथ्वा चैन ना कराए जाने कांतिमधान अधिकार अधियाचन करता विभाग का होता है तो इसके अंतर बाकी ये सारी चीज़े अपना ये लिखे हैं कि ये सब अधिकार हैं इनके पास पद हटा दे जब चाहे तब पद हटा सकते हैं तो इतने समय बाद पद हटा ना ही था तो पहले ही हटा दिये होते हैं बिग्यापन जारी हो तक उसके कुछ समय के बाद भ्यार्थियों क्यों इतना लंबा इंददार कराना पड़ा इन लोगों को तो इस प्रकार से टोटल जो 44 पद है वो हटाए गये हैं तो अगर रिजल्ट की बात करें कि आयोग कब तक रिजल्ट जारी करेगा तो यह काम पहले भी आयोग कर सकता था लेकिन इतना लेट लतिफी करता गया और अभी तक रिजल्ट नहीं जारी किया तो आखिरकार अब जब पद वापस हो गया तो बाकी जो पद बचे हुए हैं उनकी रिजल्ट आखिरकार आयोग जल्द से जल्द जारी करें और अब भेहरतियों को जो इंतजार है वो जल्द से जल्द समाप्त हो तो अब रिजल्ट को लेकर अगर कोई जानकारी मुझे मिलती है कि कब तक जारी होगा क्योंकि आप प्रोसस आगे बढ़ेगा आपका क करना था इसमें वापस लेने कि जो काफ ही समय से चर्च थी वापस ले लिए गया हैं अब रिजल्ट आपका हो सकता है कि जल्द ही जारी हो लेकिन अगर जब तक जारी होगा अगर कोई जानकारी मिलती है तो आपक साथ साथ सेर्च जल्द करेंगे तो यह कूछ जानकारी थी महत पूंट मुझे आप लोगों साथ सेर करनी थी वीडियो पसंद आया हो दोस्तों तो लाइक कर लिजेगा अगर आप चैनल पर नाया हो तो चलों को सब्सक्राइब कर लिजेगा जो भी लेटेस्ट अपडेट हो आपकी इस चैनल के माध्यम से मिलती रही चलिए दोस्त प्सलिए